Limit one upon root n within bracket one upon root three plus root six plus one upon root six plus root nine plus and so on. तो यहाँ पर इस जो एक्सप्रेशन हमें गिवन है उसकी हमें Limit फाइंड आउट करनी है। और जब भी आपसे Limit के लिए क्वेश्चन आता है तो आपको करना क्या चाहिए कि अगर आपके टर्म में अगर स्क्वायर रूट इन्वॉल्व है, जैसे कि आप देख सकते हैं विद इन यहाँ पर ब्रैकेट सभी टर्म में स्क्वायर रूट से इन्वॉल्व हैं, जैसे root three plus root six denominator में, तो हमें यहाँ पर रैशनलाइज एक इफेक्टिव वे होता है Limit फाइंड आउट करने का या सीरीज का समेशन फाइंड आउट करने का। ठीक है, वहाँ पर अगर आपको सीरीज गिवन है, जैसे समेशन ऑफ यही मान लीजिए जो आपको गिवन है, अगर मैं इसको यू एन कॉल कर दूँ तो यहाँ पर और आपसे पूछा जाए कि कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है, तो आप इसके डायरेक्ट Limit चेक करेंगे। तो ये आपका एक तो देखिए दो तरह से क्वेश्चन फॉर्म हो गया है कि आपको किस तरह से पूछा जा सकता है Limit ऑफ समेशन दी यू एन, और आपसे पूछी जाएगी इसकी convergence और डाइवर्जेंस। तो ये क्या तो कन्वर्ज करेगा या डाइवर्ज करेगा, क्योंकि सीरीज ऑफ positive terms है। और सेम टाइप का प्रॉब्लम C S I R NET में एक बार पूछा भी गया था। uh, शायद यहाँ पर root three plus root six की जगह डिनोमिनेटर में कुछ इस तरह से था, root one plus root three plus one upon root three plus root six या सॉरी या फाइव, ये फाइव था हाँ, और एंड सो ऑन, और यहाँ पर वन अपॉन रूट एन ये आपको गिवन था इस तरह से। तो वहाँ पर वो सीरीज के लिए था या Limit के लिए था मुझे याद नहीं है, बट सेम टाइप का प्रॉब्लम था और यहाँ पर सिर्फ Limit पूछी गई है। तो हम करेंगे क्या, इसको रैशनलाइज करा रहा हूं मैं सबसे पहले, तो रैशनलाइज देख लेते हैं इसका। तो वन अपॉन रूट एन इस विद इन ब्रैकेट हर एक टर्म को हम रैशनलाइज कराएंगे, तो root three minus root six ये न्यूमरेटर में हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा three square sorry three minus six ये हो जाएगा जब इसको रैशनलाइज कराएंगे, क्योंकि अंडर रूट थ्री स्क्वायर क्या हो जाएगा थ्री और रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स। ऐसे ही प्लस यहाँ पर प्लस आएगा तो फिर से root six minus root nine और अपॉन में six minus nine plus and so on, इस तरह से आपका ये चलता रहेगा। तो यहाँ पर Limit हमें कैलकुलेट करना है, limit n tends to infinity, n tends to infinity मैं चेक कर लेता हूँ यही है क्या, हाँ यही है एन टेंड्स टू इन्फिनिटी। अब आप देखेंगे आ, सभी के डिनोमिनेटर में जो डिफरेंस है वो थ्री का जंप है, यानी कि थ्री से सिक्स, सिक्स से नाइन एंड सो ऑन, यानी कि माइनस थ्री जो यहाँ से इसका रिजल्ट आएगा डिनोमिनेटर से माइनस थ्री, वो आप आउटसाइड ले लीजिए। Limit n tends to infinity minus one upon three one upon root n, या इसको आप आउटसाइड भी ले सकते हैं Limit के, क्योंकि कांस्टेंट है ये, तो वन अपॉन थ्री मैंने आउटसाइड ही ले लिया क्योंकि it is free from n. और यहाँ पर विद इन ब्रैकेट जो बना root three minus root six plus root six minus root nine and so on, ऐसे ही चलता रहेगा। तो देखिए इसमें क्या है, रूट सिक्स आपका इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सारी टर्म्स आपकी कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो आखिर में जो टर्म बचेगा आपका ये वाला बचेगा आखिर वाला, तो वो आखिर वाली टर्म एक्चुअली में होगी क्या, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं root three n plus three, ये वाली आपकी टर्म आएगी। तो यहाँ पर जो आएगा वो plus root three n plus three, ये वाली टर्म आपकी बच जाएगी, बाकी सारी कट जाएंगी आपकी, कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो यहाँ पर अब जो आपको मिलता है equal to one upon three limit n tends to infinity one upon root n, और यहाँ पर मिला root three minus under root three n plus three, ये मिलता है। अब देखिए इसमें रूट एन है तो रूट एन को आप आउटसाइड ले लीजिए, ताकि ये वाला जो हमें यहाँ पर गिवन है डिनोमिनेटर में इससे को ये कैंसिल आउट कर दें। तो ये मिला आपको one upon three limit n tends to infinity, और यहाँ पर आपका रूट एन आउटसाइड, यहाँ पर ये रूट एन, तो यहाँ पर रूट एन नहीं था तो ये हो जाएगा three upon root n. Common ले रहा हूँ, वो सभी आप जानते हैं किस तरह कॉमन लिया जाता है। ये three plus three upon n ये इस तरह से हो जाएगा। तो ये आपका कैंसिल आउट हो गया। जब आप एन टेंड्स टू इन्फिनिटी इसमें Limit पुट करेंगे तो ये वाली टर्म आपकी जीरो को चली जाएगी, और ये वाला टर्म भी आपका जो ये वाला है थ्री अपॉन एन ये भी जीरो को चला जाएगा। तो यहाँ पर क्या बचा आपका माइनस वन अपॉन थ्री, और ये तो हो गया zero, zero minus root three, ये बचा आपका। देखिए माइनस माइनस ये टर्न हो जाएगा पॉजिटिव में, और ये रूट थ्री इसको कैंसिल आउट कर देगा रूट थ्री टाइम्स, आप ऐसा समझ सकते हैं। तो ये हो गया वन अपॉन रूट थ्री। तो यहाँ पर आपने देखा वन अपॉन रूट थ्री इसका आंसर आ गया है, और वन अपॉन रूट थ्री जो है आपका ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी। तो यही इसकी राइट आंसर होगा।